सातनाम वाहिग्रू साहेवजी सलोक मर्दान ना पहला काल कल वाली काम माद मनुआ पीवण हार क्रोध कटोरी मोहे परी पीलावा अंकार मजलस कूडे लब की पीपी होए खोआर करनी लाहन सत गुड साच सरा कर सार गुण मंडे कर सील के ओ सर्म मास अहार गुर्मक पाई आइनान का खाद जाहे बिकार मर्दान ना पहला काया लाहने आप मद मजलस ते सनाता आता मन्सा कटोरी कूड परी पेलाए जमकाल इतमद पीत है नान का बौते खटी है बिकार ग्यान गुड सलाह मंडे पौमा से अहार नान के पोजन सच है सच नाम आदार काया लाहने आप मद अम्रत ते सकीत आर सात संगत स्यों में लाप होए लिव कटोरी अम्रत परी पीपी कटैं बिकार पौडी आपे सोरन और गान गंदरबा आपे खाट दर्शन की बाणी आपे सिर्संकर महिसा आपे गुर्मक्या का थकाणी आपे जोगी आपे पोगी आपे सन्यासी फिरे बिवानी आपे नाल गोस्ट या आपे उपदे से आपे सुगड सुरूप से आणी अपे सबना जियां का है जानी आपे नाल गोस्ट या आपे उपदे से आपे सुगड सुरूप से आणी अपना चोज कर विखे आपे आपे सबना जियां का है जानी वाहि गुर्जी का खाल सा वाहि गुर्जी की फते एहन आज़े पे वितर होकम नामे जो स्रीदरवार सा वमर सर्त वाहि हन पाई मरदाना जी दे नाम ते ए सलोक है सलोक मरदाना पहला नोट करनवारी गल ए है के पाई मरदाना जी अपनी किसे रचना विच लफज नानक नहीं सी वरत सकते सलोक महले पहले दा अते बरदाने नो समोधन किता होया है तिन्ने ही सलोक सलोक महले पहले देहन पाई मरदाना जी कहरे ने काल जोगी सबाव माननों शराव कड़न वाली मट्टी है काम माननों शराव है ते इसनों पीन वाला मनुकदा मान है मो नाल परी हो एक रोध दी माननों कटोरी है ते हंकार माननों पिलाण वाला है कूडे लब दी माननों मजलस है जिस विच बैके मन काम दी श्राव नू पी पी के खुवार होंदा है चंगी करनी नू श्राव कड़न वाली लाहान सच बोलन नू गोड़ बना के सचे नाम नू सेष्ट श्राव बना गुणा नू मंडे सीतल सुपाव नू क्यो ते शर्म नू मास ये सारी खुराव बना है नानक ये खुराव सत्गुरु दे सन्मकों यां मिल दी है ते इस ते खादेयां सारे विकार दूर हो जान दे हन सरीर मानो शराव कड़न वाली समगरी समेत मटी है अंकार शराव ते तिशना विच पटकना मानो मैफल है कूड नल परी हुई वाशना मानो कटोरी है ते जम काल मानो पिलाउंदा है ये नानक इस शराव दे पितेयां बहुते विकार खटे जंदे हन पाव अंकार तिशना कूड अधिक दे कार्न विकार ही विकार पैदा हो रहे हन प्रवुदा ग्यान मानो गुड होवे सिफ सला रुटियां प्रवुदा डर मास एक खुराख होवे ये नानक एह पोजन सचा है क्योंके सचा नाम ही जंदगी दा आसरा हो सकदा है ये सरीर मटी होवे आप पे दी पशान शराव ते उसी तार पाव जिसी तार अमर करन वारी होवे सत संगत नाड मेल होवे पाव मजलस सत संगत होवे अम्रत नाम दीपरी होई लिवरूप गटोरी होवे ता मनुख इस शरावनों पीपी के सारे विकार पाप दूर कर दे हन प्रभू आप ही देवते मनुख शिवजी दे गान देवतियां दे रागी अते आप ही शेदर्शना दी बोली बनान वाड़ा आप ही शेव शंकरते में हेश्दा करता है आप ही गुरू दे सन्मखो के अपने अकत सरूप दियां वड़ाईयां करता है आप ही जोग दी साधना करन बाड़ा है आप ही पोगं विचे परविर्त हो है ते आप ही सन्यसी बनके उजाड़ां विचे फिरता है आप ही अपने नाल चर्चा करदा है आप ही उपदेश करदा है आप ही सियानी मत वाला सुन्दर सुरू बड़ा है अपना कौत करके आप ही वेखदा है ते आप ही सारे जीवान देहर दे दी जन्न वाला है वाहिगुर जी का खाल सा वाहिगुर जी की फते इस्टेरी सुकम नमा प्राम श्री द्रवार सौमत्स आर्टरण सुर्ण जी अधि अधिन सुलक मर्दाना फिस्ट the dark age of kaljuga is the vessel filled with the wine of sex the mind is the drinker anger is the cup filled with the emotional attachment of egotism is the bartender drinking too much in the company of falsehood and greed one is ruined so let good deeds be your distillery and let truth be the molasses you ferment make the most excellent wine of truth make virtue your bread good conduct the key and modesty the dish of meat as gurmukha these are obtained o nanak consuming them evil and corruption depart the body is the bottle self-conceit is the wine and desire is the company of drinking bodies the glass of the mind's longing is filled to overflowing with the falsehood the messenger of death is the bartender drinking in his this wine o nanak one takes on countless vices and corruption so make a spiritual wisdom your molasses and the praise of god your bread let the fear of god be the dish of meat o nanak this is the true food let the true name be your only support if the human body is the pitcher and self-realization is the wine then the ambrosial nectar streams down joining the satsangat the true congregation the glass of the lord's love is filled with this ambrosial nectar drinking it in one's evil and corruption or eradicated body he himself is the angelic being the heavenly herald and the celestial singer he himself is the one who explains the six schools of philosophy he himself is a shiva shankara and vahesh he himself is the gurmukha who speaks the unspoken speech he himself is the yogi he himself is the enjoyer of players and he himself is the sanyasi wandering through the wildness he discusses with himself and he teaches himself he himself is discreet graceful and wise staging his own play he himself watches it he himself is the honor of the all beings vahigur ji ka kalsa vahigur ji ki fateh